वहीं केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ आतिशी और आम आदमी पार्टी के दूसरे नेताओं ने सड़क पर मोर्चा खोल रखा है। तो इमोशनल अपील की ज़िम्मेदारी अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने संभाल ली है। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद आज पहली बार सुनीता केजरीवाल कैमरों के सामने आई। उन्होंने उसी जगह से स्पीच दी जहाँ से अरविंद केजरीवाल बोला करते थे। पीछे वही शहीद आज़म भगत सिंह और बाबा साहेब अंबेडकर की फ़ोटो। सुनीता केजरीवाल करीब तीन मिनट दस सेकंड तक बोली। वही पढ़कर सुनाया जो अरविंद केजरीवाल ने जेल से लिखकर भेजा था। यानी कि चेहरा और आवाज़ सुनीता केजरीवाल की और शब्द अरविंद केजरीवाल की। पत्नी के ज़रिए देश को दिए अपने मैसेज में अरविंद केजरीवाल ने कहा कि वो अंदर रहे या बाहर, देश की सेवा करते रहेंगे। इंदिरा गांधी की फ़ेमस स्पीच का सहारा लेते हुए केजरीवाल ने कहा कि उनके खून का एक एक खतरा देश के लिए है। केजरीवाल के मुताबिक उनका जन्म ही संघर्ष करने के लिए हुआ, अभी और संघर्ष करना है, ये सब कहा सुनीता केजरीवाल ने, लेकिन शब्द अरविंद केजरीवाल के थे। सुनिए एक बार।
मेरे प्यारे देशवासियों, मुझे कल गिरफ्तार कर लिया गया। मैं अंदर रहूँ या बाहर, हर पल देश की सेवा करता रहूँगा। मेरी ज़िंदगी का एक एक पल देश के लिए समर्पित है। मेरे शरीर का एक एक कतरा देश के लिए है। इस पृथ्वी पर मेरा जीवन ही संघर्ष के लिए हुआ है। आज तक बहुत संघर्ष किए, आगे भी मेरी ज़िंदगी में बड़े बड़े संघर्ष लिखे हैं। इसीलिए ये गिरफ्तारी मुझे अचंभित नहीं करती। आपसे मुझे बहुत प्यार मिला है। पिछले जन्म में ज़रूर मैंने बहुत पुण्य किए होंगे जो मैं भारत जैसे महान देश में पैदा हुआ। हमें मिलकर फिर से भारत को महान बनाना है। दुनिया का सबसे शक्तिशाली और नंबर वन देश बनाना है। भारत के अंदर और बाहर ढेरों ऐसी शक्तियाँ हैं जो भारत को कमज़ोर कर रही हैं। हमें सचेत रहकर इन शक्तियों को पहचानना है, इन शक्तियों को हराना है। और भारत में ही ढेरों ऐसे लोग हैं, ढेरों ताकतें हैं जो देशभक्त हैं, जो भारत को आगे बढ़ाना चाहती हैं। इन ताकतों के साथ जुड़ना है और इन्हें और मजबूत करना है।
तो देखिए, केजरीवाल भले ही जेल में हैं, लेकिन चुनाव इस वक्त उनके भी दिमाग में गूंज रहा है। और यही वजह है कि उन्होंने जेल से ही दिल्ली की मां बहनों को यह संदेश भेजा कि उनकी सरकार ने दिल्ली की महिलाओं को एक हजार रुपए देने का जो वादा किया था उसे जरूर पूरा किया जाएगा। सुनिए ये भी।
दिल्ली की मेरी माँ बहनें सोच रही होंगी, केजरीवाल तो अंदर चला गया, पता नहीं अब हजार रुपया मिलेगा या नहीं। मेरी सभी माताओं और बहनों से अपील है, अपने भाई और अपने बेटे पर भरोसा रखो। ऐसी सलाखें नहीं जो आपके भाई और आपके बेटे को ज़्यादा दिन अंदर रख सके। मैं जल्द बाहर आऊँगा और अपना वादा पूरा करूँगा। क्या आज तक कभी ऐसा हुआ कि केजरीवाल ने कोई वादा किया और पूरा नहीं किया? आपका भाई, आपका बेटा लोहे का बना है, बहुत मजबूत है। बस एक विनती है, एक बार मंदिर ज़रूर जाना और भगवान से मेरे लिए आशीर्वाद मांगना। करोड़ों लोगों की दुआएं मेरे साथ है, यही मेरी ताकत है।
चलिए भास्कर का रुख करते हैं। भास्कर तब से आम आदमी पार्टी को कवर कर रहे हैं जब से आम आदमी पार्टी का जन्म हुआ है। भास्कर, अरविंद केजरीवाल जेल के भीतर, सुनीता केजरीवाल ने जिम्मेदारी निभाई, वही शब्द जो अरविंद केजरीवाल के हुआ करते थे। एक तो सियासी माइलेज लेने की कोशिश, दूसरा ये भी समझा जाए कि अब सीएम के लिए सुनीता केजरीवाल की ये तैयारी है।
देखिए, पहले हम सियासी माइलेज की बात करते हैं। इस पूरी बात को जो कोई भी सुना होगा वो सीधा सीधा ये अंदाजा लगाएगा कि ये अरविंद केजरीवाल का संबोधन या उनका ये मैसेज सीधे सीधे उनके वोटरों के लिए है, जिसमें वो बात कर रहे हैं कि एक हजार रुपये प्रति महीने का जो वादा किया था वो मिलेगा। और ये वादा कब किया गया था? चुनाव घोषणा से सिर्फ पहले दिल्ली के बजट में। तो यानी अरविंद केजरीवाल जेल में रहेंगे तब भी आपको एक हजार रुपये प्रति महीना मिलेगा। और वो किसको मिलेगा? जो कोई इनकम टैक्स पे नहीं करता है, जो कोई सरकारी नौकरी में नहीं है, ऐसी तमाम तरह की पाबंदियां उसमें लगाई जाएगी।
जी।
तो यानी सीधा सीधा अरविंद केजरीवाल का जो वोटर है उसको ये मैसेज दिया गया था कि हम आपके साथ में हैं और उसमें आपका कोई नुकसान नहीं होने वाला। दूसरी बात जहां तक सुनीता केजरीवाल की है, निश्चित रूप से ये चर्चा होने लगी है। पहले कल वो सोशल मीडिया पे आई और एक मैसेज दिया, आज वो मीडिया के सामने आई, अरविंद केजरीवाल का मैसेज पढ़ा और पार्टी में अलग-अलग स्तर पे इस बात को लेकर चर्चा भी हुई है कि क्या अरविंद केजरीवाल के बाद सुनीता केजरीवाल को दिल्ली सरकार की बागडोर दे देनी चाहिए।
जी।
और इस पे हालांकि कोई फैसला अभी आखिरी रूप से नहीं हुआ है।
बिल्कुल। जी भास्कर,
पार्टी का ऑफिशियल स्टैंड अभी भी यही है कि जेल से वो सरकार चलाएंगे।
बिल्कुल देखिए, लेकिन लीगली ये पॉसिबल नहीं है, ये बार बार साफ किया जा चुका है। भास्कर बने रहिएगा।